है हाउ टू इंस्टॉल इस फाइल एक्स्प्लूरर इन यो लाप्टॉप एंड पीसी आज के वीडियो में इस मैथड को किस तरीके से अप्लाई करना है अपने पीसी एंड लाप्टॉप में यही मैं आपको बताने वाला हूँ अगर आपको नहीं पता इस पर एक्स्प्लूरर क्या है तो यह आप इमें थोड़ा सा डिस्क्राइब करना चाहते हो फॉर बिगिनर्स के लिए तो यहां पर यह एक फाइल मैनेजर जो मोस्टली केसिस में आपके डिवाइस को इसली एनलाइज करता है और अननेसेसरी फाइल Linkson Folders को बाहर लेकर आते है जिसके आप उसे डिलीट कर सोगो और डिलीट हने के बाद मैं में एक अच्छा खासा इस Pink ऑैस को सब्क्राइक कर holog tamam करने के दिए लेकिन basically problem यह है कि यह जो ES file explorer है यह इसका PC version अभी तक available नहीं है इसलिए यह PC का PC में आपको install करना है तो आपको Microsoft Store से इसे purchase करना होगा बट अगर आप without a man pay case से आप purchase करना चाते है यानि कि आप इसे अपने PC में install करना चाते है तो इसके लिए आपको indirect method का use करना पड़ेगा तो इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एक Android Ambulator application की जिसका नाम है BlueStack BlueStack यह एक Android Ambulator है जिसकी help से हम Android की कोई भी application को अपने PC and laptop में easily install कर सकते है तो इससे आप कोई भी Android के application को अपने PC में use कर सकते है तो सबसे पहले आपको इस BlueStack application को अपने PC में install करना होगा इसके लिए आपकी इसकी official website है आपको Chrome browser में search करना है फर्स नमर पर इसकी official website आजाएगी और इसकी official website से आप easily BlueStack को अपने PC में install कर सकते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर एक और application जो सर्च करना है जो आपको Chrome browser में जाना है और इसके बाद इस up to down website से इस ES file explorer को simply अपने PC में install कर लेना है तो इसी website पर आपको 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 आपने PC में download कर लेना है तो बस यह download करने के बाद आपको डायरेक्ले अपने पर करके रखाएं वहाँ पर उसको क्लिक करके डायरेक्ली अपने PC में install कर लेना डायरेक्ली ब्लू स्टैक की help से आपके PC में install हो पाएगा और आप इस लिए अपने PC में इस ES file explorer को यूज कर पाएंगे as a file manager के base पर जो काफी जादा usable है और आप इसको अपने Android mobile के साथ अपने PC के लिए भी